इस कोचिंग इंडस्ट्री में जब भी Results आते हैं इंस्टीट्यूट्स के, किसी भी कोचिंग्स के, एक संख्या के मक्कड़ जाल को लेकर लोग बाग दिग्भ्रमित करते हैं, फोटोज के बड़े जाल को लेकर दिग्भ्रमित करते हैं। तो मुझे लगा कि इन झूठे सच्चे आंकड़ों से, सच्चे आंकड़ों से या झूठे आंकड़ों से एक गांव से सामान्य से निकले हुए आदमी को, सामान्य से गार्जियन को प्रॉपर राह कैसे दिखाया जाए। ये वीडियो पार्ट है उन लोगों को राह दिखाने की जो शहर में आके धूप में चमकते हुए कांच के टुकड़ों को हीरा समझ के अपने बहुत योग्य से बेटे बेटियों किसी गलत हाथों में सौंप जाते हैं। तब कहीं दर्द होता हम जैसे व्यक्ति को, जिसने आज के चौबीस साल पहले एक सपने के साथ कोचिंग स्टार्ट किया था कि CLC का सपना हर घर से डॉक्टर बने, इंजीनियर बने अपना। दोस्तों, दर्द से पैदा हुआ CLC है, मूल बीज CLC है। अब बात आती है तो रिजल्ट की क्वालिटी आती कहां से है, बिल्कुल क्लियर करना चाहता हूं मैं। कोचिंग्स में भी शामिल हो सकता हूं, कोचिंग्स की कुल सिलेक्शन की संख्या इस रिजल्ट, उस कोचिंग की क्वालिटी नहीं मानता मैं। क्वालिटी है कि आपकी टॉप रैंक्स कहां से आती हैं। मैं आज बात कर रहा हूं केवल मेडिकल विंग की, मैं यहाँ केवल बात कर रहा हूँ मेडिकल विंग की। आप जानते हैं CLC IT में भी काम कर रहा है, मेडिकल में भी काम कर रहा है। अभी JEE मेन का रिजल्ट जो आया है, निखिल अग्रवाल मेरे बेटे ने SIKAR की सारी कोचिंग्स को टॉप किया है। तो हम आईआईटी मेडिकल दोनों में रिजल्ट पैरेलल दे रहे हैं। तो मैं एक बात कहना चाहूँगा कि मेडिकल के Result Quality कहाँ से पता लगेगी। दोस्तों, मेडिकल Result Quality पता लगती है कि बच्चे का सिलेक्शन बारहवीं के साथ है या बारहवीं के बाद है। माफ़ी चाहता हूँ, तीन चार पाँच साल से जो कोई स्टूडेंट तैयारी कहीं कर रहा है और कोई भी कोचिंग उस रिजल्ट क्लेम करती है तो वो क्लेम उसका सही नहीं है। हो सकता हो बच्चा कहीं और कहीं पढ़ा हुआ दो साल, कहीं एक साल और कहीं पढ़ा हुआ हो, जिस साल सेलेक्ट हुआ हो वो आपके पास आया हो, आप उसका फोटो छापते हैं, आप रिजल्ट छापते हैं, आप गलत भी नहीं है या पर गलत भी हैं क्योंकि आपने उसको एक साल दिया है, ऑलरेडी उसके पास तीन साल कहीं पहले से मैटर पड़ा हुआ है। तो मैं इस वीडियो के माध्यम से अब एक क्वालिटी रिजल्ट की बात करना चाह रहा हूँ। मेरे पास मेरे बहुत शानदार से मेरे छह बेटे बैठे हैं। मैं एक एक का परिचय कराता हूँ। वीरेंद्र सिंह, आप सूरतगढ़ से हैं, गंगानगर डिस्ट्रिक्ट से। दोस्तों, आप मेरे पास इलेवंथ पास करके ट्वेल्थ क्लास में आए थे। ट्वेल्थ में आप मेरे पास एक साल रहे, ट्वेल्थ के साथ आप सेलेक्ट नहीं हो पाए, नो डाउट आप इलेवंथ मेरे पास नहीं थे। फिर आपने एक ड्रॉप लिया और Fresher की आपकी NEET की ऑल इंडिया रैंक है थ्री फोर्टी नाइन। और फिलहाल मेरा बेटा V M M C Mahavir Vardhman college में आप दिल्ली से आए हैं। आप ही के पास बैठे हैं जगदीश, जो लड़का अलवर CLC में इलेवन ट्वेल्थ फाउंडेशन में रहा, फिर टारगेट वहां से ट्वेल्थ वहां से करने के बाद एक साल के लिए मेरे पास टारगेट में रहा, यानी Fresher बच्चा है, आपका रैंक एक सौ तीस, आप अलवर राजगढ़ के रहने वाले हैं। मेरे पास बैठा हुआ मेरा बहुत लाडला सा बेटा आर्यन यादव, जो टेंथ पास करके, टेंथ में मेरे एक दोस्त का स्कूल है आपके रेनवाल में, जो मेरे बहुत अच्छे पारिवारिक मित्र हैं, उनके गाइडेंस से आप CLC आए। आप ग्यारह बारह मेरे साथ रहे। दुर्भाग्य कह सकता हूं कि आपकी एज नहीं थी, इसलिए आपको बारह के साथ आप एग्जाम नहीं दे पाए, आपको एक साल वेट करना पड़ा। बारहवीं में आप सेलेक्ट हैं केवीपीवाई में। उसके बाद आपने एक ड्रॉप लिया, आप तीनों साल हॉस्टल में रहे और आपका रैंक है वन फोर्टी वन। यहाँ मैं कोट करना चाहूँगा, जगदीश और आर्यन दोनों का NEET का स्कोर, NEET दो हज़ार उन्नीस का स्कोर इक्वल है six seven six, but rank no doubt फिर सब्जेक्ट को लेकर थोड़ी वेरी कर जाती है। तो आप आर्यन यादव हैं, आप भी मौलाना आज़ाद में, जगदीश भी वर्तमान में मौलाना आज़ाद में है। अब मेरे पास बैठा है मेरा बहुत ही लाडला बेटा शक्तिराज झाला। दोस्तों प्रतापगढ़ सीकर से बहुत दूर, आपके फादर एडवोकेट हैं, आपने यहाँ टेंथ पास करके आ गए थे। आप ग्यारह बारह मेरे पास दो साल रहे। मुझे बारह का तो एक किस्सा भी याद है इस लड़के का, जब इसके आई आंखों में प्रॉब्लम हो गई थी, डेढ़ महीने बहुत डिस्टर्ब जब रहा था तो मुझे डर भी लगा था कि कहीं मेरे बच्चा रिजल्ट डिस्टर्ब नहीं हो जाए, बट नहीं, माता रानी ने हमारी सुनी और बच्चा बहुत मेहनती है, इंटेलिजेंट है, विल पावर रही। मैं यहाँ कहना चाहूँगा, कुछ लोग आर्ग्यूमेंट्स करते हैं, ये लड़का दोस्तों जनवरी और फरवरी क्यों करीब एक महीने आंखों के आई साइड को लेकर बहुत प्रॉब्लम रही इसको, लेकिन ठीक है उस प्रॉब्लम को फेस करते हुए कोई आर्ग्यूमेंट नहीं किया और ट्वेल्थ के साथ इसका रैंक रहा है दो सौ पचपन। और आज आप ग्रांट मेडिकल कॉलेज बॉम्बे, आप जीएमसी, आप बॉम्बे से आए हैं और बिल्कुल आज अभी सुबह आप बॉम्बे से चला के मेरे साथ आए हैं। उसके आगे उज्जवल शर्मा, आप शाहपुरा से हैं, जयपुर के पास शाहपुरा, इलेवन ट्वेल्थ आप वहाँ से पढ़ के आए, ट्वेल्थ करने के बाद आप मेरे पास टारगेट में रहे, आप Fresher हैं। उज्जवल का NEET का स्कोर थ्री ट्वेंटी एट है, बट आपका एम्स का स्कोर रैंक टू फोर्टी फोर रैंक था। आप एम्स के थ्रू, आप एम्स जोधपुर हैं और आप भी Fresher हैं। उसके पास हमारी बैठी लाडली बेटी अनिशा मित्तल, जो हमारी इलेवन ट्वेल्थ आप अन्य स्कूल से पढ़े हुए, संस्था से पढ़े हुए, ट्वेल्थ करने के बाद आप अलवर CLC में रहे एक साल और आप पहले अटेम्प्ट में आपने अलवर CLC के माध्यम से NEET 2018 में आपका 190 रैंक रहा। यानी ये जो मेरे लाडले मेरे साथ बैठे हैं दोस्तों, Fresher रैंक 349, Fresher NEET का रैंक 328, उसके बाद आपका बच्चा Fresher रैंक 130, Fresher 141, विद ट्वेल्थ two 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 double five और Fresher 190। ये है Result Quality. ये छह बच्चे हैं जिन पांच Fresher हैं, एक बारहवीं के साथ है, यानी 350 की रैंक से नीचे मेरे बच्चे मेरे साथ बैठे हुए हैं। मैं CLC की एक विशेषता बता दूं कि CLC मेडिकल के रिजल्ट को विद ट्वेल्थ और फ्रेशर्स को शो भी करती है, उनको उसको एक्सप्लेन भी करती है, क्योंकि यह एक अच्छा रिजल्ट हम देते हैं।
मैं यही कहना चाहूँगा कि CLC ने जो सबसे बड़ी चीज़ मेरे को दी है वो कॉन्फिडेंस। इलेवेंथ क्लास में मैंने सोचा भी नहीं था कि मतलब ऐसे मेडिकल लाइन में मैं आऊँगा, तो एकदम से परिवार की सिचुएशन को देख के, क्योंकि इलेवेंथ में मैं स्कूल में था तो स्कूल में भी पर, मेरी पढ़ाई कोई खास अच्छी नहीं हो रही थी। तो पापा के फ्रेंड थे सुखदेव चौधरी सर, वो भी CLC में फैकल्टी है, उन्होंने तुरंत मतलब दो दिन के अंदर उन्होंने मेरा एडमिशन कराया और मैं CLC आ गया। तो उसके बाद जो सफ़र चला, ठीक है, ट्वेल्थ के साथ मेरी ऑल इंडिया रैंक आई थी नाइनटीन थाउजेंड और अभी एक साल ड्रॉप करने के बाद मेरी रैंक आई थ्री फोर्टी नाइन। आज मैं वर्धमान महावीर मेडिकल कॉलेज में हूँ, जो कि इंडिया के टॉप मेडिकल कॉलेजेस में से एक है। तो कहीं ना कहीं ऐसे लगता है कि अगर ये सपना दो साल के अंदर इतना बड़ा सपना अगर सच हो सकता है, तो कहीं ना कहीं अगर मैं थोड़ी मेहनत करूं तो मेरा कोई भी सपना सच हो सकता है। और मेरा ही नहीं, अगर कोई एक बच्चा जो कि थोड़ी मेहनत करने की कैपेबिलिटी रखता है, उसके अंदर आग है कि मुझे कुछ अचीव करना है, तो तुम्हारे भी सपने सच हो सकते हैं। तो CLC ने पहली चीज़ ये दी है।
दूसरी चीज़, जब मैं CLC का नाम सुनता हूँ ना तो कोचिंग शब्द मेरे अंदर दिमाग के अंदर नहीं आता, क्योंकि जब मैं अब कॉलेज में गया ना तो कॉलेज वाले जो मेरे दोस्त हैं जो दूसरी कोचिंग से बिलोंग करते हैं, उन्होंने कोचिंग के नाम पे ऐसा एटमॉस्फेयर बना रखा है ना, बिल्कुल एक इकोनॉमिक वाला, कि उनके पास में बिजनेस चल रहा है, तो वो नहीं आता मेरे मन में। बॉस जानते, बॉस की कितनी रिस्पेक्ट करते थे और बॉस से कितना डरते थे। तो ये एक ना बिल्कुल परिवार वाला माहौल था। तो इसमें ऐसा कुछ नहीं लगा मेरे को कि मैं किसी कोचिंग में हूँ और मुझे किसी अलग, मतलब एक, एक मैं कोई कस्टमर हूँ और यहाँ पे मैं एक बिजनेस स्कीम का पार्ट हूँ, तो ये कभी मुझे नहीं लगा। मुझे बिल्कुल अपने एक बच्चे की तरह ट्रीट किया गया है, ये मैं ऑनेस्टली बोल रहा हूँ बिल्कुल। अगर कोई स्टूडेंट जिसको ये लगता है कि हाँ मेरे अंदर कैपेबिलिटीज़ हैं, बट कहीं ना कहीं मुझे वो एनवायरनमेंट नहीं मिल पा रहा, कहीं ना कहीं मुझे वो अपॉर्चुनिटी नहीं मिल पा रही मैं कर सकूँ, तो प्लीज़ आप एक बार CLC को विजिट करो। मैं नहीं कहता कि आप आते ही एडमिशन लो, आप एक बार CLC को विजिट करो, आप मिलो इनसे और आप देखिए कि यहाँ का माहौल कैसा है। अगर आपको लगता है कि हाँ ये बाकियों से अलग है, क्योंकि मैं दावा करता हूँ कि ये अलग है, ठीक है, अगर आपको लगता है ये बाकियों से अलग है, एक चांस दीजिए। मैं इतना प्रॉमिस करता हूँ रिग्रेट नहीं करोगे।
इच्छा हो रही है खुल के बोलने की। इच्छा इसलिए खुल के बोलने की हो रही है कि एक महाभारत का किस्सा मुझे याद है, जब पांडव लास्ट के अज्ञातवास में थे, जब पांडव बहुत दुखी हो गए थे, लोग कहते हैं तो युधिष्ठिर को, लोग कहते हैं राम को युधिष्ठिर को गुस्सा जिंदगी में केवल एक एक बार आया हुआ। राम को तब गुस्सा आया था जब समुद्र ने रास्ता देने से मना कर दिया था, तब समुद्र ने तो राम ने कहा था भाई बहन प्रीत ना हो गोसाई, तब समुद्र रास्ता दिया था। ऐसे युधिष्ठिर को एक बार गुस्सा आया था, वो गुस्सा था दर्द वाला। युधिष्ठिर को लगा कि यार इतना कुछ करने के बाद भी लाइफ चाहती क्या मुझसे। तो युधिष्ठिर जी ने कहा कि हे धर्मराज, अधिकार, युधिष्ठिर जी ने कहा कि अधिकार मांगने से ना मिले पाप संताप हो जाए, तो बोलो धर्मराज जिए या मर जाएं। ये पिछले कई दिनों से कुछ वीडियोस में डाल रहा हूं, केवल इसलिए कि मैं उन लोगों के मुंह पे एक जवाब देना चाहता हूं कि कांच के टुकड़ों को चमका के हीरे बना के बेच के बच्चों का भविष्य खराब ना करें। मैं किसी मार्केट की बात नहीं करना चाहता। गार्जियंस आप खुद जानते हैं इस इंडस्ट्री में हर पाँच सात साल बाद कुछ लोग आते हैं, बच्चों का भविष्य खराब होता है, सालों खराब होते हैं, फिर दूसरे लोग आ जाते हैं और इस तरह से चैन चलती रहती है। हम चाहते हैं चैन बंद हो, वही संस्थाएं स्टैंड करें जो काम करती हैं, बच्चे केयर करती हैं, बच्चे को कस्टमर समझ के आप भी काम करते हैं। तो दोस्तों फिर मैं निवेदन करना चाहता हूँ कोचिंग वालों से, भाई बहुत बहुत सारे बिजनेस हैं, अब वो बिजनेस करके इनसे ज़्यादा पैसा कमा सकते हैं, आप प्लीज़ इस बिजनेस में इस तरह के लोग नहीं आए। आपसे मिलाने जा रहा हूँ शक्तिराज झाला से। शक्तिराज झाला,
वैसे तो मैं एक बहुत से छोटे से गांव से बिलोंग करता हूँ जहाँ पे मुश्किल से एक से दो हज़ार लोग रहते होंगे। वहाँ पे हम ऐसे मेडिकल, आईआईटी, इंजीनियरिंग किसी के बारे में कुछ जानते ही नहीं है, ना मेरे पापा को खबर है ना मेरे किसी और रिश्तेदार को खबर थी। फिर टेंथ में मेरे 93% आए, जिसकी वजह से फिर मैंने सोचा कि मैंने CLC में कुछ अलग सा दिखा। मैंने उन्होंने जो बताया कि वहाँ पे की केयर अच्छी है, वहाँ पे आपको आप एक बार आके देखिए, आपको कुछ अच्छा महसूस होगा, अच्छा इन्वायरमेंट मिलेगा, अच्छा वाइब मिलेगा। वहीं से मेरे को लगा कि मुझे CLC में जाना चाहिए और एक बार देखना चाहिए। पहले मेरा कोटा का मन हो रहा था कि कोटा जाऊँ, वहाँ पर देखूँ, लेकिन मुझे ऐसा लगा कि मुझे CLC में कुछ ऐसा लगा कि मुझे CLC जाना चाहिए और देखना चाहिए क्या है वहाँ पर। मेरे यहाँ आया, यहाँ पे CLC भी देखी, बाकी कोचिंग भी देखी, लेकिन CLC में जैसे ही आया बॉस और ये रात को कैंप होते हैं, ये बहुत अच्छा है। और पहले तो मैं केवल कोचिंग देखने आया था तो मुझे CLC अच्छी लगी और इन सारे मामलों में फिर मैंने सोचा कि एक दो महीने और केवल ट्रायल करके देखता हूँ कि जमता है कि नहीं जमता है। फिर यहाँ पे रहा एक दो महीने, यहाँ का वातावरण बहुत अच्छा था, यहाँ पर एक परिवार जैसा माहौल था, बॉस रोज़ मोटिवेट करते थे तो रोज़ मोटिवेशन मिलता रहता था, तो मोटिवेशन की तो कोई कमी ही नहीं थी। उसके अलावा फिर इलेवेंथ बहुत अच्छी तरीके से पूरी हो गई। ट्वेल्थ में आया तो ट्वेल्थ भी बहुत अच्छी तरीके से चल रही थी। फिर बीच में थोड़ा सा आँखों में थोड़ा थोड़ा सा प्रॉब्लम हो गया, जिसकी वजह से आंसू आते रहते थे और ऐसा, तो फिर चश्मा भी लगा, लेकिन फिर भी वो सही नहीं हो रहा था, तो इससे मैं डिस्टर्ब हो गया, घर चला गया। तो फिर मेरा कॉन्फिडेंस भी उस समय बहुत कम हो गया था, बहुत डीमोटिवेट हो गया कि हो गया था कि अब मैं कैसे करूँगा और कैसे NEET को क्लियर करूँगा, कैसे हो पाएगा। तो फिर बॉस ने मेरे को कॉल किया, बॉस ने बोला कि तू कर सकता है, तू आ, मैं और अच्छे डॉक्टर से तेरे को दिखलवाता हूँ और तू कर सकता है, मुझे तुझ पे विश्वास है कि तू कर सकता है ये। तो मैंने सोचा कि तो बॉस ने एक पेरेंट की तरह बोला मुझे कि तू आ और कर। तो मैं बस वहीं से मैं इमोशनल हो गया और मैंने भी सोचा कि अगर वो इतनी केयर करते हैं तो मुझे भी उन पे विश्वास करना चाहिए। फिर मैं आया यहाँ पर, फिर बॉस ने यहाँ पे अच्छे डॉक्टर से भी सलाह ली, फिर वो गोलियाँ दवाइयाँ शुरू की, उससे अच्छा हुआ। और फिर मोटिवेट किया बॉस ने, तो जिससे कॉन्फिडेंस वापस आ गया। फिर तैयारी की और आपको पता है यहाँ का जो मैटर है, यहाँ का जो मटेरियल है, यहाँ की जो क्लासेस लगती है, जो टीचर्स है बहुत अच्छे हैं, बहुत कोऑपरेटिव है। यहाँ के जो कैंप है उसमें सभी साथ साथ बैठ के पढ़ सकते हैं, सभी एक दूसरे की सहायता कर सकते हैं। ट्वेल्थ में फिर NEET भी मैंने बहुत अच्छी तरीके से दिया। फिर बॉस ने उस दिन, उस दिन भी बॉस ने बोला कि आ, आज तुमको किस, आप भगवान का नाम लो और शुरू हो जाओ। तो वही CLC परिवार, जय माँ CLC बोला और शुरू हो गया मैं NEET के पेपर में। और वही मैंने और किसी के बारे में नहीं सोचा, बस करता गया जय माँ CLC करते हुए। और आखिरी में जब नंबर जोड़े तो फिर वो छः सौ पचपन, सात सौ बीस में से छः सौ पचपन नंबर आए। और जब रिजल्ट आया तब तो ऑल इंडिया दो सौ पचपन रैंक आई, जो कि अनबिलीवेबल थी। मेरे को कोई विश्वास नहीं था कि इतनी आ सकती है।
हाँ दोस्तों, ये शक्तिराज झाला प्रतापगढ़ बहुत दूर से आया, ग्यारह बारह दो साल रहा, टू डबल फाइव, दो सौ पचपन रैंक NEET में। साहब कहना बहुत आसान है, इतना आसान है नहीं लाना। आप जीएमसी ग्रांट मेडिकल बॉम्बे में आप पढ़ रहे हैं, लग रहा है छोटा सा मासूम सा है, इसको सेलेक्ट हुए दो साल हो गए साहब। ये 2018 का सिलेक्शन है, 19 का नहीं है साहब। मैं एक बात कहना चाहूँगा, जिंदगी में विश्वास जीतता है। मैं एक बात कहना चाहूँगा, प्रतापगढ़ से चला के, दूर से आके चला के हॉस्टल में रह के एक बच्चा टू डबल फाइव रैंक ला सकता है, तो निश्चित रूप से कोई व्यक्ति CLC पे विश्वास करके अपनी ज़िंदगी का अच्छा रिजल्ट बना सकता है। आपने गौर किया होगा, ये जीएमसी में पढ़ रहा है साहब, इसको आज मेरी कहीं आवश्यकता नहीं है।
ये देश के टॉप टेन कॉलेज में पढ़ता है, फिर भी आज ही कह रहा है जय माँ CLC, जय माँ CLC. ये बहुत अलग है दोस्तों, यही हम लोगों ने पाया है, यही शायद हम चौबीस साल में हमने लोगों से अलग पाया है, यही शायद मेरा बैंक बैलेंस है।
मैं उज्जवल शर्मा, मेरी NEET में रैंक थ्री ट्वेंटी एट है और एम्स में रैंक टू टू फोर्टी फोर है। मैं एक स्मॉल टाउन से बिलोंग करता हूँ, शाहपुरा। मेन वहाँ भी नहीं रहता, मैं एक गाँव में रहता हूँ वहाँ पे। तो वहाँ पे आसपास किसी का ज़्यादा सिलेक्शन है भी नहीं। पूरे गांव में सिर्फ एक बंदा, एक ही आदमी था जिसका सिलेक्शन हुआ था, वो भी कहीं कोलकाता, कोलकाता वगैरह में पढ़ता है। वो इस साल तो लास्ट ईयर था। मैं फिर मेरी टेंथ में अच्छे खासे वो परसेंटेज आ गई नाइन्टी वन, तो वहाँ पे मैंने एक सिंपल सी कोचिंग में एडमिशन ले लिया शाहपुरा के अंदर। तो वहाँ पे ज़रा कुछ पढ़ाई होती नहीं थी, सिंपल वही बुक्स पढ़ा देते थे वो। तो फिर जहाँ मैं NEET में उस, उस वक्त मेरा कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ नहीं कि NEET में अच्छी रैंक आएगी भी। उस समय NEET में पाँच सौ पंद्रह मार्क्स आ गए वहाँ रेगुलर कोचिंग करके। फिर मैं यहाँ पे इधर मैंने कोचिंग ढूंढी कहाँ जाऊँगा इस साल में अब। तो पहले मेरा मूड था कि जयपुर चला जाऊँ, फिर जयपुर गया, वहाँ पे देख के आया तो वहाँ पे भीड़ मुझे ज़्यादा लगी, यहाँ पे कोई मतलब है नहीं, फोकट में पैसे बर्बाद होंगे और ज़्यादा कुछ मिलेगा नहीं मेरे को। फिर मैं SIKAR आया, देखा मेरे आसपास रिलेटिव्स हैं, इधर से मैं SIKAR आ गया। SIKAR आया, मैं, मैंने देखा, पहले मैं उधर दूसरी कोचिंग विजिट करके आया, फिर उसके बाद मैं यहाँ पे आया। यहाँ मुझे देखा कि सारी चीज़ें एक ही जगह मिल जाती हैं, यहीं आस, यहीं खाना खाने को भी है, यहीं वो है, कोचिंग भी है, आप यहाँ पे रात को रुक भी सकते हो, पढ़ भी सकते हो। उसके बाद मैंने यहाँ पे देखा कि यहाँ पे जो स्टाफ है वो नीचे जाके वो थोड़ा सा टूर करके आया, नीचे जगह स्टाफ यहीं पे बैठा रहता है और हमें गाइड करने के लिए हमेशा मिला रहता है। तो मैंने यहीं पे एडमिशन ले लिया। शुरुआत शुरुआत टेस्ट दिए तो मेरे इतने अच्छे मार्क्स भी नहीं आ रहे थे, कोई, कोई जा वो था नहीं मेरे को। फिर मैंने जा लास्ट शाम को मैंने असेंबली अटेंड से थोड़ा मोटिवेशन मिला और मुझे तो कॉन्फिडेंस बिल्डअप हुआ। और यहाँ पे जो रेगुलर टेस्ट होते हैं ना, इतने टेस्ट होते हैं आपको आगे जाके NEET में दिक्कत नहीं होती कि आप टेस्ट भी दे रहे हो क्या। यहाँ पे लगभग मैंने एट्टी वन, एट्टी टू टेस्ट दिए होंगे, मतलब यहाँ मैं दस महीने रुका हूँ, उसमें तो मैंने तीन महीने मैंने टेस्ट ही दिए हैं। तो NEET में जाके पता ही नहीं चला कि मैं NEET में टेस्ट दे रहा हूँ। मैं लगा कि मैं सिर्फ सिंपल वही CLC वाला टेस्ट दे रहा हूँ। वहाँ मेरा एग्जाम पेपर ही लगभग एक घंटे पहले ही ख़त्म हो गया था, कोई मतलब यार हुआ नहीं वहाँ पे।
उज्जवल शर्मा ने बहुत प्यारी बात कही, मैं रुका यहाँ दस महीने। उज्जवल कहता मैं दस महीने रुका, दस महीने मैंने नब्बे टेस्ट दिए राउंड फिगर में, यानी तीन महीने टेस्ट दिए मैंने। CLC की यूनिक फीचर क्या क्या है? वीरेंद्र ने कहा कि यहाँ सबसे बड़ी पेरेंटल केयर है, एक कॉमन प्रक्रिया है। CLC बिल्कुल साहब, CLC परिवार बोलते हैं लोग इसको, जय CLC बोलते हैं। उसके बाद जगदीश स्टूडेंट है, जगदीश ने ये कहा कि मैं अलवर और यहाँ फर्क है कि मुझे हॉस्टल केयर मिली। आर्यन है जो आपको एक ही बात ये बच्चे करें कि हॉस्टल में रह के इनको एक अच्छी रैंक दी। उसके बाद शक्तिराज झाला है, तो झाला प्रतापगढ़ से आके हॉस्टल में रहता है, विद ट्वेल्थ दो सौ पंद्रह रैंक लेकर आता है। उज्जवल शर्मा वही बात कहता है कि शाम की असेंबली, ये असेंबली क्या मैं कोट करना चाहूँगा, बारह फरवरी दो हज़ार बारह को साहब हमने यहाँ शाम को स्टार्ट किया था हनुमान चालीसा।
उसके बाद ये आज तक नॉन स्टॉप चल रहा है, इसमें एक सिंगल ब्रेक नहीं आया है। शाम को डेली साढ़े छः और सात बजे के बीच सीजन के अकॉर्डिंग ये टाइम आगे पीछे वेरी होता है। डेली हजारों बच्चा बैठ के वहाँ प्रेयर करता है। मैं इतना ही मान सकता हूँ साहब, कोई भी कोचिंग हर आदमी को डॉक्टर नहीं बना सकती, I T नहीं बना सकती, लेकिन इतना दावे से कह सकते हैं हम हर आदमी को इंसान बनाने की कोशिश करते हैं और इंसान बनाने की कोशिश हम लोग सफल भी रहते हैं। इसी तरह से आगे हमारी बेटी अनिशा मित्तल है जो अलवर ब्रांच की है, ये अलवर ब्रांच पे रही। इसने भी एक बात देखी कि अलवर ब्रांच पे भी हमारे कैंप का प्रोसेस है। ये कैंप क्या है? बच्चे यहाँ बैठ के पढ़ते हैं, कोचिंग के कैंपस के अंदर बैठ के पढ़ते हैं, दुनिया की किसी कोचिंग में नहीं है। साहब SIKAR के कैंप की बात बताना चाहूँगा एक, आज थोड़ा सा खुल के बोलने इच्छा हो रही है। रात को आठ बजे से बारह बजे तक यहाँ बच्चे बैठ के पढ़ते हैं, कोई बड़ा मुद्दा नहीं है साहब, बच्चे बैठ के पढ़ते हैं। मालिक रात को बारह सवा बारह बजे बीच सोलह साल से अठारह उन्नीस साल की एज के लड़के लड़कियां, मेरे बेटे बेटियां एक साथ बाहर निकलते हैं। ये मालिक पाँच साल से हो रहा है, आज तक कोई न्यूसेंस नहीं हुआ। आपको स्वीकारना पड़ेगा कि वहाँ केयर होती है पेरेंटल। रात को मैं नहीं खड़ा डंडा लेके वहाँ, हम डंडे से किसी के राज नहीं करते हैं, हम राज करते हैं उसके दिल दिमाग पे, एक पिता वाला एक माँ वाला। दोस्तों कुछ ऐसी बातें हैं जो आप केवल देख के ही महसूस कर सकते हो। एक मेरे गांव में कहावत है, जिसने हलवा खाया ही नहीं भाई उसका पता हलवा क्या होता है, वो लापसी हलवा मानता है। CLC बहुत अलग है, जिसका अपना स्टडी मटेरियल, जिसकी अपनी टीम, जिसका उनकी कोटा में टेस्ट सेंटर चलता है, बिल्कुल सीना ठोक के स्वीकारते हैं साहब। कोटा में टेस्ट सेंटर केवल CLC चलता है, बाकी वहाँ की कोचिंग बाहर जाके अपना चलाती हैं। आपकी CLC ऐसी तो उल्टा पानी बाहर का है। कोटा लास्ट ईयर हमारे पास तेरह सौ बच्चे थे, आज वहाँ साढ़े सात सौ एडमिशन हमारे टेस्ट सीरीज में हो चुके हैं। दोस्तों टेस्ट सीरीज वहाँ कोटा में कोई बच्चा ज्वाइन कर रहा है तो मानना पड़ेगा, स्वीकारना पड़ेगा कि उस कहीं क्वालिटी है। पूरी साल में क्या होता है, मैं एक बार इन सारे बच्चों से बात शुरू करूं, उसके पहले मैं रफली इन बच्चों से पूछना चाहूँगा, ये आपको आइडिया देंगे। वीरेंद्र, आपने पूरी साल में कितने टेस्ट दिए? ऑलमोस्ट नब्बे टेस्ट दिए। जगदीश आपने एट्टी फाइव, आर्यन आपने एट्टी नाइन टेस्ट दिए, आपने नाइन्टी टेस्ट दिए, आपने अब एट्टी सिक्स, आपने। हमारा यहाँ बच्चा टारगेट का बच्चा एवरेज नब्बे टेस्ट देता है। चलो मैं आपको बताना चाह बताना जा रहा हूँ कि एक साल में हमारा बच्चा कैसे जीता है, CLC क्या करती है। तो इनके जब एडमिशन होते हैं, ये कोई इनमें बच्चा जून में आया, कोई जुलाई में आया, क्योंकि ये सब बच्चे वो हैं जो सिलेक्ट Fresher हुए हैं, तो ट्वेल्थ के ठीक बाद लोग आ गए थे। ये कुछ बच्चे मार्जिन केस पे थे, जैसे पाँच सौ पंद्रह नंबर थे उज्जवल के, तो इसको उम्मीद रही होगी कहीं कि मेरा मिल जाए मुझे कॉलेज। तो ये लड़के मई जून में एडमिशन होते हैं। जिस दिन आपका एडमिशन होता है उस दिन आपको प्रिंटेड प्रोग्राम दिया जाता है, यस और नो, उनको एक प्रिंटेड प्रोग्राम दिया जाता है, उसमें एक सिंगल क्लास आगे पीछे नहीं हो सकती। हर दो वीक के बाद आपका टेस्ट होता है। सिक्स डे सिक्स आवर हमारी क्लासेज होती हैं। एक टेस्ट माइनर हुआ, फिर उसकी रैंक डिस्प्ले होती है, फिर तीन माइनर के बाद एक मेजर टेस्ट होता है ताकि बच्चा रिवाइज करे। ये चलते चलते दोस्तों फरवरी तक हमारे minor, semi major, major, random के नाम पे टेस्ट होते रहते हैं। फिर हमारा फरवरी के सेकंड थर्सडे से बायोकेम डीटीएस, क्या नाम? बायोकेम डीटीएस, जो ब्रह्मास्त्र है CLC का, जिसने CLC को पिछले चार साल में दो हज़ार सोलह से दो हज़ार उन्नीस आते आते करीब फाइव टू सिक्स टाइम बढ़ाया। फिर बायोकेम डीटीएस देते हैं, बायो बायोलॉजी और केमिस्ट्री की टेस्ट सीरीज। उसके बाद हमारे मेजर टेस्ट जो नाम देते हैं डायमंड टेस्ट सीरीज, डीटीएस नाम पे चलते हैं, वो एग्जाम तक चलती है। इस बार आपको पता है कि एम्स का एग्जाम बंद हो गया तो 2 मई तक बच्चा हमारे साथ रहेगा। और मैं जहां तक मुझे याद है इनमें से करीब करीब बच्चे वो हैं जिनको NEET का एग्जाम में मैं खुद साथ जाके दिला के लाया था। झाला जी आपके साथ कौन गया था? मैं झाला मेरे साथ गया था। आर्यन के पेरेंट्स रहते हैं वहाँ साथ गए, जगदीश मेरे साथ था, वीरेंद्र आप आपके साथ पेरेंट्स गए थे। इन दोनों को तो मैं खुद मेरे एग्जाम साथ जाके दिला के लेके आया था। झाला को तो मैं वो लोग थे जिनको मैं सिर्फ गाड़ी में बैठा के ले गया था, फिर मैं एग्जाम दिला के लाया था। एग्जाम हॉल तक साथ CLC रहती है। तो मैं इतना ही नहीं कर सकता हूँ, एक बच्चा ट्वेल्थ का है, 5 बच्चे Fresher हैं, किसी भी कोचिंग के दोस्तों Result Quality ये है और सबसे बड़ी क्वालिटी ये है। मैं इस वीडियो के माध्यम से कहता हूं, ये मेरे कल दिमाग में बात आई कि मुझे मेरे बच्चों को बुलाना चाहिए। इनको शाम को कब फोन होता आपको? लगभग 5 बजे। इनको फोन 5 बजे हुआ, आप दिल्ली से, दिल्ली से, दिल्ली से, आप बॉम्बे से आए हैं, आप बॉम्बे से चला के फ्लाइट पकड़ के दोस्तों SIKAR आए हैं, आप जोधपुर से आए हैं, आप बच्ची अलवर घर आई हुई थी। आज सा-, ये सारे बच्चे दोस्तों कल 5 बजे, अभी इस समय 5 ही बज रहे हैं, 24 घंटे में SIKAR उपस्थित हैं। इनको कहीं जरूरत नहीं है CLC की, बट इनको जरूरत है अपने उस गार्जियन की, उस मेंटर की। ये डायरेक्टर श्रवण चौधरी के पास नहीं आए पाजी। यदि मैं सेठ होता तो सर आप मेरे पास नहीं आते, आप अपने के पास आए जिसने कभी आपको गली में डांटा भी होगा जब तो साथ कर रहा होगा। मैं इस वीडियो के माध्यम तय करना चाहता हूं, अगले सेशन के एडमिशन CLC स्टार्ट कर चुकी है और दोस्तों अगले सेशन के एडमिशन हमारे स्टार्ट हो चुके हैं। आप निश्चित रूप से 2 अप्रैल को शुरू होने वाला पहला बैच है, उसके पहले जितना जल्दी हो उसके आके अपने एडमिशन को अश्योर करके, अपने हॉस्टल की बेटर सीट को अश्योर करके, अपने अच्छे बैच को अश्योर करके आप जल्दी एडमिशन लेके अपने आप को थोड़ा और फास्ट कर सकते हैं। आर्यन अपनी बात कहेगा। आर्यन।
Thank you boss. मैं आपको एक चीज़ बताना चाहूँगा, जैसे मैं टेंथ तक था तो मैं सुनता था कि वाइब्स होती है, पॉजिटिव वाइब्स, ये तो हमको पता नहीं था क्या होता है, कभी फील नहीं किया। तो वो हमने फील किया CLC में आके। जैसे रात को, शाम को हमारी असेंबली होती है साढ़े छः एक बजे के करीब, तो वहाँ पे हम सारे हज़ारों बच्चे बैठते हैं, प्रे करते हैं। तो वो प्रे करते हैं, जो वाइब्स निकलती है ना, तो वो दिमाग को इतना फ्रेश कर देती है कि रात को एक बजे तक भी आप पढ़ते हो, आपको झपकी नहीं आती नींद की, बोले यार हम नींद आ रही है, बिल्कुल नहीं। मतलब इतना पॉजिटिव वाइब्स मिलते हैं हमको, दिमाग एकदम रिफ्रेश हो जाता है, हर किसी का रिफ्रेश होता है, हर किसी का मतलब वो लिलाड़ पे जो दिखता है ना, जो चमक वो दिखती है। तो मैं कहना चाहूँगा CLC में आपको अनोखी ऐसी और भी खूब सारी चीज़ें मिलेंगी, मतलब पढ़ाई वगैरह और जो कॉमन चीज़ें वो तो हर जगह मिलेगी, पर यहाँ के आप देखोगे कि यहाँ बहुत चीज़ें अलग है जो आपको कहीं और जाने पे नहीं मिलेगी। तो मैं कहता हूँ आप ये चांस को मिस मत कीजिए, आपको CLC आना चाहिए। और अगर आप CLC आओगे तो आप इस डिसीजन को कभी भी रिग्रेट नहीं करोगे कि हम CLC क्यों आए। आपको एक अच्छा, अच्छा बच्चा बन के जाओगे यहाँ से आप, आपको बहुत सारे संस्कार मिलेंगे। संस्कारों के नाम से CLC बहुत ज़्यादा फेमस है कि संस्कारों के नाम पे प्रथम जो आता है संस्था वो CLC है, क्योंकि CLC में जो बच्चा आ गया वो आगे जाके कभी डावाडोल नहीं होता, वो अपना एकदम कैरियर लाइन कोचिंग इसका नाम है, तो ये बच्चे के करियर को एकदम लाइन पे रखती है। यहाँ से जो जाते हैं तो बॉस हमको मिलवाते हैं असेंबली में, जो बॉस के स्टूडेंट्स रहे हुए रहते हैं वो आगे जाके कभी आईएएस बनते हैं, आईपीएस बनते हैं, बड़े-बड़े अफसर बनते हैं। उनका सिलेक्शन नहीं हुआ, वो डॉक्टर इंजीनियर नहीं बने, पर उससे भी बहुत बड़े ओहदे के ऊपर वो स्थापित रहते हैं और वहाँ पहुँचने के बाद भी वो बॉस को याद करते हैं। तो आपको लगना चाहिए, या फिर आपको, हमको तो लगता है, आपको भी लगेगा आप यहाँ पे आओगे कि बॉस में और CLC में ज़रूर दम है, कोई बात है कि ये सब हो रहा है इनके अराउंड।
अब वापस मैं आपको मिलाना चाह रहा हूँ जगदीश से, जो 130 रैंक के साथ SIKAR टॉपर रहा NEET 2019। जगदीश,
मैं एक सबसे बड़ी बात ये जो मैंने कोचिंग से निकलने के बाद जो महसूस की है, मेरे जो रूममेट हैं या फिर हॉस्टल में जो मेरे साथ रहते हैं अब कॉलेज में, वो कुछ बच्चे कोटा के हैं तो वो बताते हैं कि हमने कोटा में कोचिंग की, तो जो उन्होंने मतलब अकेलापन और जो दर्द महसूस किया वहाँ पे, तो वहाँ पे हॉस्टल में रहे वो, लेकिन फिर भी उन्हें मतलब बिल्कुल ही परिवार वाला माहौल नहीं मिलता है उनको, और अकेलापन तो इतना होता है, ऊपर से पढ़ाई का स्ट्रेस इतना होता है, वो टीचर्स वगैरह से भी इतनी बात नहीं हो पाती उनकी। तो ये बात बिल्कुल CLC में उल्टी है, मतलब परिवार का माहौल तो क्या बताऊँ, मतलब घर वालों से मतलब बात भी नहीं होती तो भी यहाँ के टीचरों से बात कर लो तो ऐसा लगता है कि परिवारजनों से ही बात कर रहे हैं। और बॉस हैं वो तो हमारे पिताजी की तरह हैं, उनकी तो बात ही क्या करें उनकी। और अब कोचिंग से निकलने के बाद मैं CLC को मिस बहुत करता हूँ। जय माँ CLC.
कॉलेज जाके, मौलाना आज़ाद जाके, मौलाना आज़ाद जो ये कुछ कॉलेज हैं इंडिया के जो स्वर्ग हैं स्टूडेंट्स के लिए, वहाँ जाके आप मिस करते हो CLC को। इसका मतलब CLC भी एक उसी कैटेगरी का स्थान है जिसको आप एक अच्छा स्थान कर सकते हैं। अब मैं बात करना चाहूँगा मेरी गुड़िया निशा मित्तल से। आप अलवर की गुड़िया हैं, आप अलवर ब्रांच पे रहे, अलवर ब्रांच पे आपने टॉप किया, आपका 190 रैंक था NEET 2018 में, और NEET 2018 में आप टॉपर थे CLC के। अनिशा बेटा,
मैं बोलना चाहूँगी कि जो आजकल जो ट्रेंड चल रहा है ना, जैसे आप ट्वेल्थ, आपको NEET चाहिए, आपको सिलेक्शन चाहिए तो कोटा जाइए, आप जयपुर जाइए। मतलब राजस्थान में तो ये है, अगर आपको सिलेक्शन चाहिए तो कोटा जाना है, जयपुर जाना है। तो मैं भी इसी में थी, नहीं पापा मुझे मुझे कोटा जाना है, मेरी फ्रेंड भी जयपुर जा रही है, मुझे यहाँ जाना है। पर पापा ने कहा नहीं, तुझे अलवर रह के करनी है, he is not ready to send me in hostel. तो उन्होंने मुझे यहीं अलवर में रखा। तो जब मेरा सिलेक्शन हुआ तो सबसे ज़्यादा जो मुझे लगा कि ऐसे बोलते हैं अलवर में रह के आपका सिलेक्शन नहीं हो सकता, तो ये गलत है। मेरा हुआ है और मेरी बहुत अच्छी रैंक आई है 190। और इवन अब जब मेरा सिलेक्शन हुआ है तो मेरे आसपास जो कॉलोनी में है, जो मुझसे लोग हैं, वो भी अब अलवर रह के तैयारी कर रहे हैं कि नहीं आपका हो सकता है यहाँ पे, आपको ज़रूरी नहीं है 3 लाख रुपए साल का दे के आप अफोर्ड भी नहीं कर पा रहे हो और आप जाओ, आप कोटा जाओ, आप जयपुर जाओ। आप में हार्डवर्क होना चाहिए, स्मार्ट वर्क की वो होनी चाहिए, एक अच्छी कोचिंग होनी चाहिए आपके पास, बस यही चाहिए होता है सिलेक्शन के लिए। और आपका अलवर रह के भी सिलेक्शन हो सकता है।
उसके बाद यहाँ पे जो मुझे मिला वो मिला, मुझे सब कुछ मिला। जैसे मुझे स्टडी मटेरियल चाहिए वो मिला, प्रॉब्लम सॉल्विंग के लिए टीचर चाहिए वो मिला मुझे। मुझे आ, मुझे घर पे पढ़ाई नहीं होती तो मुझे कोचिंग में पढ़ाई करनी है तो मुझे कोचिंग में पढ़ाई करने के लिए मिला। और आपको मोटिवेशन चाहिए टाइम टाइम पे जो आप डीमोटिवेट हो रहे हैं उसके लिए भी मुझे मोटिवेशन पूरा सब कुछ मिला। और इवन अभी जैसे अब मैं कॉलेज चली गई, मुझे आ, मैं फोर्थ सेमेस्टर में हूँ अभी, तो ऐसा नहीं है कि सर मुझे साल में लगभग तीन चार बार फ़ोन करते हैं, हर साल गेट टुगेदर होता है, उसमें मैं नहीं, इवन जो इंटर्न है अभी वो सब आते हैं, तो हमें मतलब पूरा एक फैमिली की तरह है। और अभी तक मैं अटैच हूँ मतलब CLC से। सो uh, मेरा बहुत ही अच्छा एक्सपीरियंस लिया है और मैं चाहती हूँ कि आप सब भी, मतलब मैं रेडी नहीं थी CLC आने के लिए, मुझे भी जयपुर जाना था, पर पापा ने बोला कि CLC आ और वो राइट डिसीजन था। अब मैं पापा से बोलती हूँ हाँ आपने सही किया।
थैंक यू अनिशा। मैं एक बात यहाँ कोट करना चाहूँगा, मेरे एक पुराने वीडियो मैंने कह रखा है, कई बार बच्चे क्या कहते हैं, मेरा दोस्त तो वहाँ जा रहा है, पापा उस कोचिंग के पक्ष में नहीं होते हैं और वो बच्चा अपने दोस्तों के कारण गलत फैसले कर लेता है। मैं फिर से कोट करता हूँ, आपके पिता आपसे ज़्यादा समझदार हैं, आपसे ज़्यादा आपके शुभचिंतक हैं और आपसे ज़्यादा वो आपकी केयर करते हैं, तो आप अपने पिता का फैसला माने। अनिशा का फैसला नहीं था CLC आने का, बट अनिशा के पापा का फैसला था CLC आने का था। आज वो फैसला सही रहा उनका। 190 रैंक, 190 रैंक बहुत बड़ी बात होती है। तो मैं इस वीडियो को समराइज करते हुए मेरी बात को लास्ट स्टेज पे लेके आता हूं। आज मैं मेरे उन छह शेरों के साथ बैठा हूं जिन्होंने शक्तिराज झाला ट्वेल्थ के साथ, बाकी मेरे पांचों बेटे Fresher मेडिकल में मौलाना आजाद, लेडी हार्डिंग, एम्स जोधपुर और महावीर वर्धमान कॉलेज दिल्ली में पढ़ रहे हैं। दोस्तों ये इंडिया के टॉप कॉलेजेज हैं। ये सब बच्चे 11, 12, 13 CLC रहे या कुछ बच्चे 12 के बाद 13 CLC आए, बट Fresher या विद ट्वेल्थ सेलेक्ट हुए हैं। CLC का अपना स्टडी मटेरियल। हाँ, कई बार कुछ साथी हमारे कहते हैं साहब ब्रांचेज नेगेटिव पॉइंट की संस्था का होता है, तो मैं चेक करता हूँ साहब CLC अपनी बाकायदा अलवर, जयपुर, जोधपुर तीन ब्रांच चलाता है। ये मेरी गुड़िया अलवर ब्रांच की पड़ी हुई है, वहां से इसने रैंक दिया है। इसके अलावा कोटा हमारा टेस्ट सेंटर चलता है।